गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। एकता और समता की बात कर रहे थे। अगर एकता का और कोई रास्ता आसान है तो एक रास्ता और आसान है जिसको गीता कहती है। जो कर्म में कुशल है वही योग है। अर्थात कर्म और कौशल का सीधा सीधा संबंध है। कौन व्यक्ति किसी कर्म को कितनी कुशलता के साथ या कर्म की पूर्णता के साथ ही, कर्म का जो पूर्ण स्वरूप है वही व्यक्ति के अंदर व्यक्ति की पूर्णता को पैदा या आपस में विलय को पैदा, समन्वय को पैदा कर देता है। ईश्वर ने इस संसार को कर्म प्रधान बनाया है। ये कर्म का जो संबंध है वो जीव के साथ जुड़ा हुआ है और कर्म के साथ कुशलता को जोड़ा गया है। कर्म तो सभी करते हैं, पर ऐसे कर्म कितने करते हैं कि जिस कर्म में योग हो। अगर ऐसे कर्म करें तो समझ लेना कर्म के साथ कौशल जुड़ जाने से, और कौशल जो शब्द बना है वो कुश से बना है। कुश आप लोगों ने देखा होगा, कुश एक पौधा होता है और ऐसा बताया गया है उसका अपना कोई बीज नहीं होता है। बादलों के बीच में जो बिजली कड़कती है उस बिजली के द्वारा वो पानी के माध्यम से धरती पर उतर कर के आती है, उससे कुश पैदा होती है। पहले ऋषि कुमार यज्ञ के लिए कुश बटोर करके लाते थे, उसमें तीन श्रेणी के बालक होते थे। एक श्रेणी के बालक सावधानी से कुश को उखाड़ते थे और हाथ नहीं कटने देते थे। दूसरी श्रेणी के बालक कुश को उखाड़ते समय अपना हाथ कटा लेते थे और तीसरी श्रेणी के बालक हाथ कटने के भय से अन्य साथियों से मांग करके अपने काम को चलाते थे। ये तीन श्रेणी के होते थे। कुछ ले भी जाते थे तो अपना हाथ नहीं काटते थे। जो संसार के सब काम करते हैं पर उसकी माया से आबद्ध नहीं होते, वे ही कुशल है। उनके इस भाव को ही कौशल और योग कहा गया है। कुछ एकत्र करने की प्रणाली को संसार में कर्मकांड के प्रतीक के रूप में लिया गया है। जो लोग अनासक्त निर्लिप्त रह करके फल आकांक्षा रहित होकर के संसार के सब कर्म को संपादित कर सकते हैं, वो ही योगी हैं। जो लोग संसार में करते समय संसार की चोटों से घायल होते रहते हैं, वो संसारी हैं। और जो संसार को कष्ट, बंधन, दुख मान करके संसार से दूर रहते हैं और दूसरों के कर्मों के ऊपर निर्भर करते हैं, वे भिक्षुक हैं या सन्यासी श्रेणी के अंतर्गत आते हैं, ये कहना ठीक नहीं होगा, क्योंकि सन्यासी की बात न कह करके साधारण वेशधारी सन्यासी का जिक्र करना ही ठीक है। कर्म की निपुणता ही योग है। इस भाव से योग शब्द कितने प्रकार के देश और राज्य के पतन के कारण नीचे गिर गया है और कितने विकृत अर्थ में उसका प्रयोग होने लगा है। यह भी विचारणीय है कि वर्तमान समय में इंद्रजालिक कौशल योग समझा जाने लगा है। मारण, उच्चारण, वशीकरण, ये सभी आजकल के योगियों का विशेष ध्यान इसी तरफ जाता है और आजकल लोग इसी को योग और ऐसा करने वाले को योगी समझ लेते हैं और उनकी भक्ति करते हैं। वो ठगते हैं और हम ठगे जाते हैं। ताबीज, कवच, गंडा आदि के द्वारा वो लोग अपने कर्मों को अंजाम देते हैं और कर्म फल का जो सही सिद्धांत है उसका खंडन करते हैं, उसको ढोंग बताते हैं। जो बंध्या को पुत्र प्राप्ति की दवा देते हैं और रोगियों को बगैर चिकित्सक हुए रोग को दूर करते हैं, वे भी आजकल योगी कहे जाते हैं और उनको भी समाज पूजता है। प्राचीन काल में जिनके हाथ ऊंचे रहकर भगवत कार्य करते थे और ऐसे ही कार्य में लगे रहते थे, वे ऊर्ध्वबाहु होते थे। आजकल जो लोग भगवत उद्देश्य की अवहेलना करके, प्राकृतिक नियमों का उल्लंघन करके दोनों हाथों को निरंतर ऊपर उठाकर सुखा डालते हैं, वे ही ऊर्ध्वबाहु योगी माने जाते हैं। प्राचीन काल में योगी धारणा, ध्यान, समाधि इतने तन्मय हो जाया करते थे कि शरीर की ओर उनका ध्यान ही नहीं जाता था। उनके बालों की जटाएं बन जाती थी, शरीर पर धूल मिट्टी आदि के कण आकर के जम जाते थे। आजकल उसकी जगह वट के दूध इत्यादि से ताबड़तोड़ जटा बना ली जाती हैं और शरीर में मिट्टी राख मलकर के योगी का स्वांग बना लिया जाता है। भोले लोग ये देख करके उनके वशीभूत हो जाते हैं और बड़े बड़े शहरों में जब घर के मालिक ऑफिस या बाजार जाते हैं, तब ना जाने कितने पाखंडी धूर्त योगी की पोशाक पहने हुए गेरवे वस्त्रधारी छल जमा करके बल कौशल से कितने ही प्रकार के धन को ऐंठने वाले, उस बात का ध्यान आने पर मर्मांत होना पड़ता है। आजकल ऐसे योगी हर चौराहे पर देखने के लिए मिलते हैं। उनका केवल एक ही उद्देश्य है कि समाज को ठगना, और अपने अंदर की जो कामनाएं हैं उनकी पूर्ति करना। उनका किसी आत्मिक चेतना से कोई रिश्ता नहीं है, ना उनका किसी का भला करने का कोई रिश्ता है, वो ऐसा भी नहीं करते हैं। यहां देवादिदेव महादेव के हाथ में उन्होंने संकोच छोड़ करके सब सिद्धियों के बदले भांग का लोटा और गांजे की चिलम उनके हाथ में ले ली है, हाथ में उन्होंने पकड़ ली है। देश और लोगों के मनोभावों के पतन के साथ ही उनका भी स्थिति विकृत होती हुई चली जा रही है। वर्तमान समय में उचित शोधन की आवश्यकता है। योग आदि साधनात्मक जो प्रणाली है उनके अंदर बहुत से उत्तम तत्व निहित है। उनकी सहायता से जब स्वास्थ्य प्राप्ति, एकाग्रता, शांति, आनंद प्राप्ति, उन्नति, भाव दर्शन, भगवत प्राप्ति की इच्छाएं पूरी करने के लिए उनका प्रयोग किया जाता है। सोच करके देखिए, तब इस योग प्रणाली का संशोधन करने की, इसकी उन्नति का उपाय करने की हमें कहीं से कोई युक्ति देखनी होगी, वरना योग का सही उद्देश्य गौण हो जाएगा। मैंने अभी आपसे कहा था, कर्म की कुशलता ही, अगर किसी भी कर्म को आप इतना सुंदर बना करके करते हैं कि वो कर्म संसार में पूर्णता को प्राप्त हो जाए, तो वो कौशल अगर आपके अंदर जग गया तो कर्म की पूर्णता ही आपके जीवन की पूर्णता बन करके खड़ी हो जाएगी। थोड़े से उदार मत और भाव आदर्श रखने की विशेष आवश्यकता है। ये सर्वसाधारण को साझा कर देना होगा ताकि वास्तविक योग क्या है, वो कितने रूप में विभक्त है, उसकी साधन प्रणाली क्या है, किस तरह से संसार के जीवों के हित साधनों में रहकर के हम आनंद को प्राप्त कर सकते हैं, इनका प्रयोग किया जा सकता है। कर्मयोगी किस प्रकार कर्म के रहस्य को समझकर अनासक्त भाव से निष्काम फल आकांक्षा से रहित होकर के केवल भगवत प्राप्ति के लिए कर्म को करता है। यह सुंदर रूप से समझ लेना होगा कि ज्ञान योगी इंद्रियों को संयत करके चित्त को शुद्ध और शांत करते हैं। ज्ञान योगी आत्मभाव में स्थित होकर के किस प्रकार समाधि और योग द्वारा परमात्मा के साथ तन्मय हुआ जाए, इसको भी वो ज्ञान के माध्यम से समझते थे और समझ करके उस विवेक का सहारा लेते थे जिसके सहारे वो कर्म को आधार बना करके अपने जीवन को सफल बनाते थे। मैंने अभी कहा, साधन राज्य के योग तत्व का अर्थ यही है कि हमारे भीतर भगवान की प्राप्ति के लिए अनंत शक्ति ईश्वर ने हमको दी है। अनंत ज्ञान, अनंत प्रेम, अनंत आनंद हमारे अंदर है। परंतु यहाँ पर एक चीज देखने की जरूरत है, ये चीजें तो हैं, जो ईश्वरीय चीजें हैं वो तो हैं, परंतु देखने की आवश्यकता ये है कि हमारी कामना, वासना, आसक्ति, हमारी अज्ञानता, हमारे कुसंस्कार, हमारा स्वार्थ, हमारा आत्मसुख, हमारा अहंकार और हमारी प्रतिष्ठा को जो मोह है वो भगवत शक्ति के विकास में बाधा पहुंचाता है। इसलिए हम जितना ही इसका सब बाधाओं से मुक्त होकर शुद्ध, चांद, शांत, पवित्र होकर के इस योग को करेंगे कर्म के साथ में, उतना ही हम भगवत की कृपा से उन बंधनों से मुक्त होते हुए चले जाएंगे। अगर हमारे जीवन में सफलता का कोई राजमार्ग है तो वो योग है। जीवन में पूर्णतया की प्राप्ति के लिए हमारे पूर्वज मनीषियों ने तीन मार्ग बताए थे: ज्ञान योग, भक्ति योग और कर्म योग। ये तीन योग के मार्ग बताए थे। ज्ञान योग उच्च बौद्धिक शक्ति, चेतना संपन्न, सूक्ष्म दूरदर्शी, चिंतन प्रधान और भाव अर्जन करने की प्रेरणा देता है। भक्ति योग हृदय की शुद्ध आत्मसमर्पण की उत्कृष्ट भावना, अनन्य प्रेम को आवश्यक बताया गया है। परंतु कर्मयोग का समन्वय भी इन दोनों के साथ अनिवार्य रूप से जोड़ा गया है।
सच्चाई को देखिए। मैंने पिछले दिनों एक प्रवचन में आप लोगों को समझाया था कि जीवन का वास्तविक उद्देश्य संघर्ष और सहयोग है। किसी भी कर्म को अगर पूर्णता तक ले जाना चाहते हैं तो जैसा मैंने अभी कहा है, वो काम, क्रोध, लोभ, मोह से रहित रहना चाहिए। अगर उससे रहित रख करके आप किसी कर्म को कर रहे हैं, मैंने जो अभी कहा लोभ, मोह, अहंकार से रहित होकर के अगर आप कर्म को कर रहे हैं तो कर्म में अपने आप ही समर्पण का भाव पैदा हो जाएगा और व्यक्त कर्म के पीछे जो शक्ति लगी है वो अपने आप ही संघर्ष में बनती हुई चली जाएगी। जीवन में संघर्ष में जीवन को ही वास्तव में कर्म कहा गया है। यहां मैं कहूंगा, जैसे कपड़े को धोने के लिए साबुन लगा करके उसको रगड़ना पड़ता है, ऐसे ही संघर्ष भी जीवन के निखार के लिए बहुत आवश्यक है। संघर्ष में जीवन जब व्यक्ति जीता है तो जितना संघर्ष करता है अपनी इच्छाओं से, बुराइयों से, जितना संघर्ष करता है उतना ही निखार उसके अंदर आता हुआ चला जाता है। सच को देखो, गीता में एकमात्र निष्कर्ष अर्जुन को निष्काम कर्म की शिक्षा देकर महाभारत में युद्ध के लिए प्रवृत्त करना, जिसमें स्वयं अर्जुन की प्रतिष्ठा, कर्तव्य परायणता, मुक्ति और पूर्णता सन्निहित है। ऐसी दशा में मनुष्य मात्र जीवन के महाभारत संग्राम के बीच में खड़ा है, जहां द्विधा संघर्ष जीवन में कटु अनुभव, अवरोध, कठिनाइयां उनमें मनुष्य के सामने आकर के विपन्नता को पैदा करती हुई चली जाती हैं। गीता में कर्म से उसे आगे बढ़ाने में का एक मार्ग खोलता है और उस मार्ग से कर्म योग से मनुष्य के आंतरिक और बाह्य का परिष्कार होता हुआ चला जाता है।
अनेक जन्मों की ग्रंथियां जो निराकरण कर्म के द्वारा जिनका करता है, वो खुलती हुई चली जाती हैं, फूटती हुई चली जाती हैं। जो हमारे अंदर बंधी हुई हैं वो हटती हुई चली जाती हैं। मन शक्तिशाली शुद्ध बनता है। आंतरिक जीवन के साथ बाह्य जीवन की सफलता सुंदर बनती चली जाती है। कर्म योग में प्रवृत्त होने पर मनुष्य और समाज के निकट अपने आप को स्थापित करता हुआ, जिससे मनुष्य में एकांकीपन ना रहे, भावना घबराए ना, डर संकोच वृत्तियों से व्यक्ति दूर रहे, वो ग्रंथियां उसके अंदर पैदा ना हो, वो क्षमताएं उसके अंदर पैदा होती हुई चली जाएं, उनकी वृद्धि होती जाए। इसलिए कर्म को व्यक्ति योग के रूप में करे। अक्सर ऐसे लोगों को जो दूसरे से मिलने जुलने बातचीत करने की एक प्रकार की घबराहट बेचैनी महसूस करते हैं, उसके लिए दूसरों से संपर्क करने से बचने की जो वृत्तियां हैं वो जन्म लेती रहती हैं। मनुष्य जब व्यक्तित्व को विकसित नहीं कर पाता, अविकसित स्थिति में पड़ा रह जाता है, तो कर्म क्षेत्र उतने पर, कर्म का अवलंबन लेने पर मनुष्य को दूसरों से संपर्क स्थापित करना पड़ता है और दूसरों के साथ मिलजुल करके किस प्रकार हम कर्म को करें, कैसे सोचें और कैसे चाहें, ये विज्ञान कर्म योग के रूप में, कर्मण्य रूप में आ जाता है। मनुष्य जब धरती पर आता है तो एक लक्ष्य को लेकर के आता है, अपने जीवन के एक लक्ष्य को लेकर के आता है और उसकी पूर्ति के लिए ही संसार में जीव जन्म को लेता है। उसको पूरा करने के लिए वो कर्म को करता है, उस उद्देश्य को पूर्ण करने के लिए वो कर्म को करता है, चाहे वो पूरा कर सके या ना कर सके, पर हर व्यक्ति के जन्म लेने के साथ उसके जीवन का एक ध्येय, एक लक्ष्य, एक उद्देश्य साथ उसके जुड़ा रहता है। यदि हमारे जीवन का कोई लक्ष्य या उद्देश्य ना होता तो हमारे जीवन में जानवरों के जैसे जीवन में और हमारे जीवन में कोई अंतर नहीं होता। परंतु सचमुच अगर अपने जीवन को तुलनात्मक दृष्टि से देखा जाए तो जीवन, मानव जीवन में और पशु के जीवन में एक बहुत भारी अंतर पाया जाता है। ये लक्ष्य है, इसको पूर्ण करके, उस अंतर को पूर्ण करके हम यहां तक पहुंचे हैं। मैं फिर दोबारा से कहूंगा, आप एक तरफ एक पशु को देखिए, वो पशु कैसी जिंदगी जीता है और इंसान कैसी जिंदगी जीता है। इस अंतर को अगर आप महसूस करते हैं तो कर्म के द्वारा ही हमने इसकी पूर्ति को किया है, इसकी पूर्ति को किया है, तब हमको मनुष्य का मानव जीवन मिला है। मैं ये कहूंगा कि पक्षियों के, पशु के जीवन के दो ही मुख्य उद्देश्य दिखाई देते हैं, पेट का भरना और अपने बच्चों को, परिवार को पालना। बस केवल इतना ही दिखाई देता है। जबकि हम अपने जीवन के बारे में सोचते हैं तो इन कामों से कहीं अलग हट करके हमको मनुष्य का जीवन पड़ता है। इसके अतिरिक्त तीसरा उद्देश्य पशु जीवन का दिखाई ना पड़ना ही इंसानियत का जीवन है। इसके विपरीत मनुष्य को चिंतित, चिंतन की, भावनाओं की, दृष्टिकोण की क्षमता परमात्मा ने दे करके भेजा हुआ है। इन सब गुणों को जो विशेषताओं के रूप में ईश्वर ने हमको दी है, परमात्मा का इसके पीछे केवल एक ही उद्देश्य था, इनका उपयोग या कर्म में ला करके हम संसार में समाज की सेवा करें और इंसानियत को संसार में पैदा करें, जिसके बल पर हम अपने जीवन को जीते हुए अप, हम अपने जीवन को जीते हुए उस महानता की तरफ को चलें। कुछ ही देर पहले मैं आपसे बोल रहा था, वास्तव में कर्म की पूर्णता ही जीवन की पूर्णता है। जब हम ईमानदारी से किसी कर्म को करते हैं तो उस कर्म को और कितना अच्छा और सुंदर कर सकते हैं, जब इसके बारे में हम अपने चिंतन को करते हैं और चिंतन के साथ उस तरह के कर्म को करते हैं और कर्म को और सुधारते और सुधारते और सुधारते ले जाते हैं, तो एक अवस्था जाकर के पैदा होती है मैं यहाँ इस तरह से कहूँ, जैसे कोई पेड़ है और उसके पेड़ के अंदर उसके रस की कीमत है, अगर पेड़ को हटा करके उसके रस को निचोड़ लिया जाए तो पेड़ की सारी उपयोगिता उस थोड़े से रस के अंदर पैदा हो जाएगी। और उस रस को भी निचोड़ करके अगर गुण को अलग कर लिया जाए तो वो और भी थोड़ा सा हो जाएगा। इसी तरह से आदमी अगर कम कार्य भी करता है, परंतु जितना कार्य करता है उसे निपुणता के साथ अगर करता है तो उस कर्म के माध्यम से उसमें वो कौशल पैदा होता हुआ चला जाएगा, जिसको कर्म का कौशल कहते हैं। और उसके पैदा हो जाने से जीव का लक्ष्य, जीवन का लक्ष्य व्यक्ति को मिलता चला जाएगा और वो कहीं नहीं अपने अंदर ही है। सारी विशेषताएँ ईश्वर ने हमको साथ देकर के भेजी हैं, परंतु मात्र वो निष्क्रिय हैं। अगर हम उसको सक्रिय करना चाहते हैं तो कर्म का कौशल ही उन कर्मों को गति दे सकता है, उनके द्वारा कर्म अपने उस स्वरूप तक पहुँच सकता है जो वास्तव में भगवान का स्वरूप है। मैं यहाँ फिर से कहूँगा, सारे कर्म इंसान ही नहीं करता है, भगवान अदृश्य रूप में जो इस संसार के अंदर समाया हुआ है, समेटा हुआ है, वो इस कार्यों को करता है। मैं तो ये कहूँगा, इंसान केवल 10% ही करता है, 90% जो कर्म कर्म हम करते हैं, हम 10% करते हैं, 90% जो शक्ति हमें मिलती है वो ईश्वर से मिलती है। ईश्वरीय शक्ति हमारे विचार के अंदर उतर करके आती है और हमें वैसा कर्म करने की प्रेरणा को दे करके हमें वैसे कर्म को करने के लिए प्रेरित करती है। गोस्वामी तुलसीदास ने कहा है, पर हित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अगमाई। मनुष्य का जीवन दूसरों को पीड़ा देना नहीं, परंतु दूसरों की पीड़ाओं को लेना है।
इसे देखकर ही ये कहा जा सकता है कि जिसके भीतर जितनी इंसानियत है, वो इंसानियत की भावना से चारों तरफ भगवान को देखता है और अपने कर्म को उसी स्तर पर करता है। जब उसे सामने वाला भगवान दिखाई देता है तो वो उसी स्तर पर अपने कर्म को करता है, और जिस कर्म को वो करता है, जब उसका कौशल उसके अंदर लगा हुआ होता है तो वो कर्म उसे पूर्णता तक लेकर के जाता है। इंसानियत की भावना हमें जानवरों से भिन्न करती है और हमारे भीतर जीवन लक्ष्य को जो हमारे जीवन के साथ जुड़ा है उससे परिचित कराती है। उद्देश्य मानवता ही कहा जा सकता है। उसी को गोस्वामी जी ने अपनी पद की चौपाई के पद के रूप में कहा है। इंसानियत भीतर है। इंसान की भावना हमें जानवरों से भिन्न बना करके हमारे जीवन के लक्ष्य को साधती है। परोपकार रहित जीवन मनुष्य का धिक्कार है, जिसकी तुलना में पशु श्रेष्ठ है। मैंने पिछले ही एक प्रवचनों में कहा था कि ईश्वर ने शेर को जैसा बनाया है वो हमेशा वैसा ही बना रहता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं आता। मैंने कहा भी था, बताया भी था कि पशु अपनी एक प्रवृत्ति पर टिके रहते हैं और उसी प्रवृत्ति से पूरे जीवन को काट देते हैं, परंतु इंसान एक प्रवृत्ति पर टिका नहीं रह सकता, नहीं रह सकता। मान लीजिए वो अपने आप को निष्क्रिय रख करके अपने समय को काट भी रहा हो तो भी वो निष्क्रिय नहीं रह सकता। हमारा जीवन धरती पर टिका है। धरती के घूमने के कारण हमें पता ही नहीं लगता है कि कब दिन हुआ और कब रात हुआ। ये परिस्थितियां भी ठीक इंसान के साथ इसी तरह से जुड़ी हुई हैं, जैसे शरीर एक जगह व्यक्ति को स्थिर दिखता है, परिवर्तन होता हुआ नहीं दिखता, धरती घूम रही है ये दिखाई नहीं देता और हम परिवर्तित हो रहे हैं ये दिखाई नहीं देता।
परंतु वास्तविकता ये नहीं है, क्योंकि हम धरती पर टिके हैं और धरती घूम रही है तो हम में परिवर्तन हम में भी आता हुआ चला जा रहा है। दोबारा से कहूंगा, ये परिवर्तन नितांत आवश्यक है। अगर इस दुनिया के अंदर शक्ति नाम की कोई चीज है तो उस शक्ति का उद्भव इसी शक्ति के अंदर से होता है और हम शक्ति के साथ जुड़ करके शक्ति का वास्तविक स्वरूप बन करके निकल करके आते हैं। कर्म योग में प्रवृत्त होने के कारण मनुष्य समाज के निकट संपर्क में स्थापना करते हुए अपने एकांकीपन की भावना को खत्म करता है। आप अंदर से देखना, व्यक्ति जब भी किसी के संपर्क में आता है तो उसके जो अपने निजी संस्कार होते हैं वो अपने काम को करना शुरू कर देते हैं। परंतु जिन लोगों का धर्म परहित के लिए समर्पित है, ऐसे लोग परहित के लिए कुछ सोचने की बात को नहीं करते हैं। बस एक ही बात में बने रहते हैं कि किसी तरह से अपना संपर्क किसी के साथ बना रहे, जिससे हम दोनों के बीच में कर्म का योग आदान प्रदान के रूप में, अवलंबन के रूप में बना रहे। मनुष्य को दूसरों के संपर्क स्थापित करना पड़ता है, दूसरों के साथ मिलजुल करके अपने कर्म को अंजाम देना होता है। कैसे सोचें और कैसे चाहें, इसी विज्ञान को कर्मयोग कहा गया है। अकर्मण्य ना रह करके अच्छे से बैठ करके रचनात्मक कार्यों में लगे रहना और अपने मन को शक्तिशाली बनाने का एक सरल उपाय अगर आपके पास है तो वो केवल यही है। जो कामनाएं निरंतर हमारे अंदर पैदा होती रहती हैं, उठती रहती हैं, उनसे मानसिक और जो अपनी कमजोरियां हैं, जो हमारे कुकर्म सत्कर्म में भी अपने प्रभाव को छोड़ करके उसको नीच कर्म बना देती हैं, उन विचार कुविचारों की बढ़ती हुई कुमार्ग को प्राप्त होती हुई उन साधनाओं को हमको करते हुए अपने जीवन को पवित्र से पवित्रतम बनाते हुए चले जाना है। कर्म इसका पूर्ण रूप से आधार है। जब कर्म को हम साधन बना करके कर्म को करते हुए चले जाते हैं तो समझ लेना वो कर्म ही हमें ऊंचा उठाता हुआ चला जाता है। मानसिक रोग जो आज व्यक्ति को घेर करके रखे हुए हैं, शरीर से जिन कर्मों को करते हैं, उन कर्मों के अंदर अपने प्रभाव को निरंतर उस कार्य के अंदर डालते रहते हैं। आप लोगों ने सुना होगा, खाली दिमाग शैतान की दुकान, इस तरह की बात आपने समझी होगी। बुरे विचारों के आने जाने से कोई समय ही नहीं रहता, इसके साथ अतिरिक्त काम करना संभव नहीं हो पाता। आत्मविश्वास बढ़ता है और इससे मनुष्य को आत्मनियंत्रित की शक्ति बढ़ती हुई चली जाती है। आत्मनियंत्रण बढ़ता हुआ चला जाता है, उसी के द्वारा होती है। निष्ठा, श्रद्धा और संलग्नता के साथ किया गया कोई भी काम मनुष्य को सद्भाव, उच्च विचार, उत्साह, संतोष, शांति प्रदान करने वाला होता है। उच्च भाव में, उच्च विचार में व्यक्ति को जो संतोष मिलता है, जो शांति मिलती है, जिसका आदान प्रदान होता है, सोच करके देखो कि वो कितना सहज है। अगर कर्म को हम अपने जीवन का आधार बनाएं तो वास्तव में कर्म हमको कहां से कहां लेकर के जाता है। आवश्यकता किस बात की है? वो श्रद्धा, वो निष्ठा, वो लगन हमारे अंदर होनी चाहिए अपने कर्म के प्रति। जितना कर्म को शुद्ध विचार करके, मैंने विचारों की शक्ति बताई थी, उसी शक्ति का साकार, विचार की शक्ति का साकार रूप कर्म है। दोबारा से कहता हूं, व्यक्ति को अगर ईश्वर परायण होना है तो जो अभी आपको समझाया गया है, कर्म ही उसका सरलतम माध्यम है। हमको भगवान दिखाई नहीं देता। कल शाम को एक ऑडियो डाली थी, उसमें बताया गया था, ईश्वर को अगर हम अपना बनाना चाहते हैं या आत्म साक्षात्कार अगर हम करना चाहते हैं तो ईश्वर को अपनी मर्जी पर चलाना इससे नहीं कर सकते, पर हमको स्वयं ईश्वर की इच्छा पर चलना होगा। अगर हम ऐसा करें तो ईश्वर को हम अपना बना सकते हैं। निवेदन पूर्वक कहूंगा, कुविचारों से हमेशा दूर रहें। आंतरिक लाभ, शांति, आत्म प्रसाद के रूप में उच्च विचारों को सद्गुणों का अवलंबन की दृष्टि से प्राप्त करना होगा। मानसिक विकारों पर नियंत्रण होकर के नैतिकता के रूप में हमारे अंदर बौद्धिक उन्नति को हमको करना होगा। कुल मिलाकर कर्मयोगी का जो अंतर ब्रह्म स्वरूप है वो ही वास्तव में जीवन की सफलता है। उस स्वरूप को हमको जगाना और बढ़ाना होगा। अगर हम ऐसा कर सकें तो चिंताओं से मुक्ति के लिए आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। आपकी चेतना अपने आप अग्रसर होती हुई चली जाएगी, यानी कि आप चिंतन के क्षेत्र में अग्रणी होते हुए चले जाएंगे। बहुत अच्छे से समझ लेना, मैंने पीछे समझाया भी है कि कर्म योग के माध्यम से ही आप इन सारे के सारे कर्मों को पूर्ण कर सकते हैं। आत्मिक निवेदन के साथ कह रहा हूं कि ऐसा कर्म को करें, ऐसा खराद कर गुण से ओतप्रोत करके आप कर्म को करें जहां पर सारी की सारी ईश्वरीय अनुकंपा, ईश्वरीय विशेषता के रूप में उस कर्म के अंदर जैसे लकड़ी पर जड़ देते हैं, ऐसे ही वो हमारे कर्म पर जड़ती हुई चली जाए और हमारे जीवन का उद्धार करे। आज की बात को संपन्न करते हैं। ओम शांति ही शांति ही शांति ही।